Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम class12 chemistry के अंतर्गत इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे, जो कि है न्यूक्लिक अम्ल। तो नेक्स्ट ईयर ये boardexam में भी आ चुका है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है न्यूक्लिक अम्ल। चलिए सबसे पहले इसके बारे में कुछ नोट पॉइंट देखते हैं कि न्यूक्लिक अम्ल को सर्वप्रथम मिसर ने, न्यूक्लिक अम्ल को सर्वप्रथम मिसर ने पस यानी मवाद कोशिकाओं से पृथक किया था। उन्होंने इसे न्यूक्लियन नाम दिया था। तो मिसर ने इसे क्या नाम दिया था? न्यूक्लियन नाम दिया था। अब 1872 ईस्वी में मिसर ने इसे शुक्राणु से, कहाँ से? शुक्राणु के शीर्ष से, शुक्राणु के शीर्ष से अम्लीय तथा क्षारीय प्रकृति के पदार्थ पृथक किए और उन्हें क्या नाम दिया? न्यूक्लिक अम्ल नाम दिया। तो इस प्रकार से आपको याद हो गया होगा कि जो न्यूक्लिक अम्ल है इसको मिसर ने शुक्राणु के शीर्ष से पृथक किया था, शुक्राणु के शीर्ष से इसको प्राप्त किया था न्यूक्लिक अम्ल को। किसने प्राप्त किया था? मिसर ने प्राप्त किया था सन 1872 ईस्वी में। इसे उन्होंने न्यूक्लिक अम्ल या फिर पोलेमीन नाम दिया था। क्या नाम दिया था? न्यूक्लिक अम्ल या फिर पोलेमीन। तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि जो न्यूक्लिक अम्ल होता है, न्यूक्लिक अम्ल को प्राप्त करने का सर्वोत्तम जो स्रोत है ना, वो है थाइमस ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि है? थाइमस ग्रंथि है न्यूक्लिक अम्ल प्राप्त करने का सर्वोत्तम स्रोत। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो न्यूक्लिक अम्ल होता है ये जीव कोशिकाओं के कोशिका द्रव में, कहाँ पर? कोशिका द्रव में और साथ ही साथ केंद्रक में पाया जाता है। तो जो न्यूक्लिक अम्ल है हमारा, ये कोशिका द्रव में और केंद्रक में पाया जाता है। इसी के साथ अगला पॉइंट है कि केंद्रक में पाए जाने के कारण इसे न्यूक्लिक अम्ल नाम दिया गया, क्योंकि केंद्रक को न्यूक्लियस बोलते हैं, तो केंद्रक में पाए जाने के कारण इसे न्यूक्लिक अम्ल नाम दिया गया। अब देखते हैं कि कौन-कौन से इसमें तत्व पाए जाते हैं। तो न्यूक्लिक अम्ल में कार्बन हो गया, क्या चीज़? कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया। कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन तथा फास्फोरस, तथा क्या है साथ साथ में फास्फोरस भी है, इसके अणु उपस्थित होते हैं। तो न्यूक्लिक अम्ल के अंतर्गत कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और फास्फोरस तत्व उपस्थित होते हैं। इसमें क्या होता है, जो फास्फोरस होता है ना, इसकी मात्रा सबसे अधिक होती है। तो सबसे अधिक मात्रा में कौन होता है? सबसे अधिक मात्रा में होता है फास्फोरस। तो इसे इस प्रकार से याद कर सकते हैं सी फोन, कि जो न्यूक्लिक अम्ल होता है ना, इसके अंदर तत्व होते हैं सी फोन, यानी कि कार्बन, फास्फोरस, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, जिसमें फास्फोरस की मात्रा सर्वाधिक होती है। तो इस प्रकार से ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं कि न्यूक्लिक अम्ल के गुण क्या हैं। तो न्यूक्लिक अम्ल में कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया और फास्फोरस, इनका मिश्रण होता है। तो जो न्यूक्लिक अम्ल होता है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और फास्फोरस का मिश्रण होता है। और जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं ना, ये जटिल यौगिक होते हैं। कैसे होते हैं? जटिल यौगिक होते हैं।
साथ ही साथ ये रंगीन भी होते हैं। तो इस प्रकार से आपको न्यूक्लिक अम्ल के गुण क्लियर हो रहे होंगे। तो न्यूक्लिक अम्ल होता है ना, ये कार्बनिक विलायक हो गए, क्या चीज़? कार्बनिक विलायक हो गए, जल हो गया और तनु अम्ल हो गया, इसमें अविलेय होते हैं, यानी इसमें विलेय नहीं होते हैं। लेकिन जो तनु क्षार होता है, तनु क्षार में क्या होते हैं? विलेय होते हैं। तो न्यूक्लिक अम्ल जो होते हैं ये कार्बनिक विलायक हो गया, जल हो गया, तनु अम्ल हो गया, इसमें अविलेय होते हैं। लेकिन यदि इन्हें तनु क्षार मिल जाए तो उसमें ये विलेय हो जाते हैं। आगे यहाँ पर बताते हैं कि जो ईस्ट होता है इसमें न्यूक्लिक अम्ल कौन कौन से होते हैं, तो जाइमो न्यूक्लिक अम्ल होता है और फाइटो न्यूक्लिक अम्ल होता है। इसके बाद यहाँ पर हम लिखते हैं कि जैव तंत्र में दो प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल पाए जाते हैं। कितने प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल पाए जाते हैं? दो प्रकार के, जिसमें पहला है डीएनए यानी डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल और दूसरा है आरएनए यानी कि राइबो न्यूक्लिक अम्ल। तो हमारे जैव तंत्र में दो प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल पाए जाते हैं, डीएनए और आरएनए। अब यहाँ पर हम नोट पॉइंट देख लेते हैं कि जो हमारे डीएनए और आरएनए होते हैं इनमें कौन सा नाइट्रोजनी क्षारक होता है। तो बात करें अगर हम डीएनए की तो इसमें एडेनिन, क्या चीज़? एडेनिन होता है, साथ ही साथ ग्वानिन नाइट्रोजनी क्षारक होता है, थाइमीन होता है और इसी के साथ में साइटोसिन होता है। तो इस प्रकार से एडेनिन, ग्वानिन, थाइमीन और साइटोसिन ये चार नाइट्रोजनी क्षारक हो जाते हैं हमारे डीएनए के अंदर। और बात करें आरएनए की तो आरएनए में एडेनिन, क्या चीज़? एडेनिन होता है, ग्वानिन होता है, साइटोसिन होता है और यूरेसिल होता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि थाइमीन के स्थान पर डीएनए में थाइमीन होता है, लेकिन थाइमीन के स्थान पर आरएनए की बात करें तो आरएनए में होता है यूरेसिल। तो एडेनिन, ग्वानिन और साइटोसिन ये तीनों हमारे कॉमन हो जाते हैं डीएनए और आरएनए में, लेकिन जो यूरेसिल है ना वो हमारा डीएनए में नहीं होता है। यूरेसिल कहाँ होता है? आरएनए में होता है। डीएनए में पाया जाता है थाइमीन और आरएनए में पाया जाता है यूरेसिल। तो ये भी आपको पॉइंट क्लियर हो गया होगा। आगे यहाँ पर देखते हैं कि प्रत्येक न्यूक्लिक अम्ल में दो प्रकार की मूलभूत इकाइयाँ होती हैं। तो जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं इनकी इकाइयाँ होती हैं, इनकी इकाइयों को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोसाइड्स। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसाइड्स बोलते हैं और न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। तो ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए हम कवर करेंगे कि न्यूक्लियोसाइड्स किसे कहते हैं और न्यूक्लियोटाइड्स किसे कहते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक चार्ट को देखते हैं। तो यहाँ पर ये चार्ट प्रदर्शित कर रहा है कि जो न्यूक्लियोसाइड्स होता है, जो न्यूक्लियोसाइड्स होता है इसमें क्या-क्या होता है। तो न्यूक्लियोसाइड्स जो होता है इसमें शर्करा और नाइट्रोजनी क्षार का मिश्रण होता है, यानी शर्करा और नाइट्रोजनी क्षार के मिलने से न्यूक्लियोसाइड का निर्माण होता है। और बात करें हम न्यूक्लियोटाइड की, तो न्यूक्लियोटाइड के लिए शर्करा चाहिए, नाइट्रोजनी क्षार चाहिए और साथ ही साथ फास्फोरिक अम्ल भी चाहिए। तो शर्करा, नाइट्रोजनी क्षार और फास्फोरिक अम्ल, इनके तीनों के मिलने से जिस इकाई का निर्माण होता है उसे न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। तो इस प्रकार से न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड क्लियर हो गया होगा। अब इसे परिभाषित रूप में देखते हैं।
तो न्यूक्लियोसाइड्स के अंदर हम लिखते हैं कि नाइट्रोजन युक्त क्षार, क्या चीज़? नाइट्रोजन युक्त क्षार और पेंटोज शर्करा। तो शर्करा हमारी पेंटोज शर्करा होती है और नाइट्रोजन युक्त क्षार होता है। तो नाइट्रोजन युक्त क्षार और पेंटोज शर्करा के मिलने से जिस इकाई का निर्माण होता है उसे हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोसाइड्स। उसे क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसाइड्स। तो आपको याद रखना है कि न्यूक्लियोसाइड में कौन-कौन सी चीज़ें मिलती हैं। तो नाइट्रोजन युक्त क्षार होता है और पेंटोज शर्करा होती है, दो ही चीज़ होती है। तो इस प्रकार से हम लिखेंगे कि न्यूक्लियोसाइड्स का मतलब है क्षार और प्लस शर्करा। क्षार कैसा है? नाइट्रोजन युक्त क्षार है और शर्करा कैसी है? पेंटोज शर्करा है। तो नाइट्रोजन युक्त क्षार और पेंटोज शर्करा के मिलने से जिस इकाई का निर्माण होता है उसे हम न्यूक्लियोसाइड्स बोलते हैं। चलिए देखते हैं न्यूक्लियोटाइड किसे कहते हैं। तो बात अगर हम न्यूक्लियोटाइड की करें तो न्यूक्लिक अम्ल की संरचना बहुत जटिल होती है। इसका अणु जो होता है वो बहुत छोटी-छोटी इकाइयों से मिलकर बना होता है जिसे हम न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। तो एक न्यूक्लियोटाइड में क्या-क्या होता है? एक न्यूक्लियोटाइड में क्षार होता है, क्या होता है? क्षार होता है, साथ ही साथ पेंटोज शर्करा होती है और इसी के साथ में एक चीज़ और जुड़ जाना है, फास्फेट मूलक जुड़ जाना है, यानी कि फास्फोरिक अम्ल भी जुड़ जाना है। तो इस प्रकार से हम कहेंगे कि न्यूक्लियोटाइड का मीन्स होता है क्षार प्लस शर्करा और साथ ही में फास्फेट मूलक। तो इन तीनों के मिलने से जिस इकाई का निर्माण होता है उसे हम न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। तो इस प्रकार से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है न्यूक्लिक अम्ल, ये भी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। बोर्ड पेपर की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Thank you.